विद्यार्थियों, हम पढ़ रहे थे द्वादशः पाठ, जिसका शीर्षक है कः रक्षति कः रक्षितः। विद्यार्थियों, इस पाठ के अंतर्गत हमने दो भागों का अध्ययन कर लिया था। पिछले भाग में हमने देखा कि अपने घरों से निकले हुए कुछ बालक जो हैं गर्मी से परेशान हैं, पीड़ित हैं और नदी के किनारे जाने की इच्छा जताते हैं। और इसी बीच हमने ये भी पढ़ा विद्यार्थियों की जिस प्रकार एक कुपुत्र अपने पूरे वंश को नष्ट कर देता है अपने कुकर्मों से, उसी प्रकार एक जला हुआ सूखा वृक्ष पूरे जंगल को नष्ट कर देता है। अर्थात हमें अधिक से अधिक वृक्ष लगाने चाहिए और साथ ही जो वृक्ष है उनको बचाना भी चाहिए। तो विद्यार्थियों, आज जो हम पढ़ने वाले हैं, ये तो हमने पहले पढ़ा, आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो तीसरा भाग है स्वच्छता अभियानम, यानी कः रक्षति कः रक्षितः। इस पाठ के अंतर्गत हमने एक उपशीर्षक रखा है स्वच्छता अभियानम, यानी पर्यावरण को किस प्रकार स्वच्छ रखा जा सकता है, सुरक्षित रखा जा सकता है, इसके विषय में पाठ्य वस्तु में क्या वर्णन किया गया है उसके आधार पर हमने ये शीर्षक रखा है। तो आइए विद्यार्थी इसको समझते हैं और जानते हैं। जैसा कि आपको पता ही है कि स्वच्छता अभियान यानी भारत, अ, स्वच्छ भारत मिशन जो है या स्वच्छ भारत अभियान जो है, ठीक है ना, इसे कुछ भी कह लीजिए, इसकी शुरुआत कब हुई आपको मालूम होना चाहिए, 2 अक्टूबर 2014 को, ठीक है। और किन्ने की, यानी, अ, इनकी इसकी शुरुआत, इस अभियान की शुरुआत जो है माननीय प्रधानमंत्री महोदय नरेंद्र दामोदर, दामोदर दास मोदी जी के द्वारा ये जो है अभियान चालू किया गया, ठीक है। तो इसके विषय में हम पढ़ने वाले हैं और इससे संबंधित विषय वस्तु को हम पढ़ने वाले हैं, लेकिन इससे पूर्व जो पिछले वीडियो में आपको कुछ क्वेश्चन दिए गए थे, आइए उनके उत्तर की जांच कर लेते हैं। देखिए विद्यार्थियों, हमारे, अ, पहला प्रश्न था, तप्तैर्वाताघातै लोकान अवितुम नभसी के न दृश्यन्ते, ठीक है, यानी कि अत्यधिक जो गर्म हवा है उसके आघात से लोगों को रक्षा करने के लिए, लोगों, लोगों की रक्षा करने के लिए आकाश में कौन दिखाई नहीं देते हैं। तो विद्यार्थियों यहाँ एक पद में उत्तर देना था, तो कौन दिखाई नहीं देते, यहां पर दिखाई कौन नहीं देते, मेघ, तो हमारा उत्तर हो जाएगा मेघाह, ठीक है। फिर है सर्वम कुलम केन नष्टम भवति, ये भी एक पद में उत्तर देना है। तो यहां पर देखिए सर्वम कुलम, सारा कुल जो है किसके द्वारा नष्ट होता है, तो कुपुत्रेण, कुपुत्र के द्वारा नष्ट होता है। अगला देखिए तीसरा प्रश्न था अपना, वृक्षाः किमर्थम कर्त्यन्ते, वृक्ष जो है क्यों काटे जाते हैं, किस लिए काटे जाते हैं। तो यहां देखिए बहुभूमिक भवनानाम, भूमिगत मार्गाणाम, मेट्रो मार्गाणाम, उपरिगमी सेतूनाम च निर्माणाय वृक्षाः कर्त्यन्ते। अर्थात अत्यधिक मंजिल वाले जो भवन है उनके निर्माण के लिए, भूमिगत यानी कि अंडरग्राउंड जो मार्ग निकालते हैं, सुरंग इत्यादि उनके निर्माण के लिए, और मेट्रो मार्ग के निर्माण के लिए, और ऊपरीगामी जो ऊंचे ऊंचे पुल बनाए जाते हैं, ठीक है ना, उनके निर्माण के लिए वृक्ष काटे जाते हैं। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये आपको समझ में आ गया होगा, आपने उत्तर पुस्तिका में लिख लिया होगा। आइए विद्यार्थियों आगे चलते हैं। आगे अपना भाग है तीसरा, स्वच्छताभियानम्, और इसके अंतर्गत हमारी पाठ्य वस्तु जो है वो इस प्रकार है। तो आइए शुरुआत करते हैं। नदी तीरम गंतु कामाः बालाः यत्र तत्र अवकर भंडारम दृष्ट्वा वार्तालापम कुर्वन्ति। देखिए, मैंने कहा था कि पिछले भाग में जो बच्चे हैं गर्मी से परेशान पर, परेशान होकर के नदी के किनारे जाना चाहते हैं, तो वो जा रहे हैं और रास्ते में क्या देखते हैं, क्या दृश्य बनता है, वही यहाँ पर बताया गया है। तो देखिए, नदी तीरम गंतु कामा, नदी के किनारे को, ठीक है, गंतु कामा यानी जाने की इच्छा रखने वाले या जाने वाले, ठीक है ना, जाने की इच्छा रखने वाले या जाने वाले, बालाह जो बच्चे हैं, यत्र तत्र, यत्र यानी यहां, तत्र यानी वहां, यहां वहां, इधर उधर, ऐसा भी हम कह सकते हैं। अवकर भांडारम, अवकर का मतलब होता है कचरा, कूड़ा, ठीक है, भांडारम यानी कि इकट्ठा होना, एक जगह होना यानी भंडार होना या कचरे का भंडार होना, कचरा इकट्ठा हुआ जहां रहता है, ठीक है ना, वह दृष्टवा यानी उसको देख करके, यानी कचरे के ढेर को देख करके, कचरे के ढेर को, कूड़े के ढेर को दृष्टवा देख करके वार्तालापम कुर्वन्ति, बातचीत करते हैं, आपस में क्या करते हैं, बातचीत करते हैं, ठीक है, क्या बात करते हैं देखिए। जोसेफः पश्यन्तु मित्राणि यत्र तत्र प्लास्टिक स्यूतानि अन्यत् चावकरं प्रक्षिप्तम् अस्ति। कथ्यते यत् स्वच्छता स्वास्थ्यका स्वास्थ्यकरी परं वयं तु शिक्षिता अपि अशिक्षित इव आचरामः अनेन प्रकारेण। यहाँ पर बात को अधूरी छोड़ दी, ठीक है ना, जोसेफ ने। क्यों? क्योंकि इससे पता लगता है कि इसने ऊपर बता दिया अनेन प्रकारेण यानी इस प्रकार, किस प्रकार, तो इसको देखिए। पश्यन्तु, जोसेफ कहता है पश्यन्तु देखो, मित्राणि हे दोस्तों, हे मित्रों देखो, यत्र तत्र यहां वहां, ठीक है, यानी जिस मार्ग से वह जा रहे हैं उस मार्ग में, प्लास्टिक स्यूतानी, प्लास्टिक स्यूत, स्यूतः का मतलब होता है बैग या पॉकेट, ठीक है ना, या कोई छोटा टुकड़ा जो थैलियां जैसी होती है, ठीक है ना, तो प्लास्टिक स्यूतानि यानी प्लास्टिक के जो थैले हैं, पैकेट जो हैं, ठीक है ना, अन्यत और चावकरम और अवकर यानी कचरा, ठीक है, यानी प्लास्टिक का जो, प्लास्टिक की जो बैग है, थैलियां या जो पैकेट इत्यादि वे, और अवकरम यानी कि कचरा जो है, कूड़ा जो है, प्रक्षिप्तम अस्ति यानी प्रक्षिप्त है, फेंका गया है, ठीक है ना, यह पड़ा है, ठीक है। कथ्यते यत् कहा जाता है, यत् की स्वच्छता स्वास्थ्यकरी, जो स्वच्छ, स्वच्छता होती है वो स्वास्थ्यकरी यानी स्वास्थ्य को बनाने वाली होती है, स्वास्थ्य को बनाए रखने वाली होती है, यानी जहां स्वच्छता होगी वहां स्वास्थ्य सही होगा, स्वस्थ होंगे लोग, ठीक है ना। तो ऐसा कहते हैं, कहा जाता है, परम लेकिन वयम तु हम सब यानी कि हम सभी समाज में रहने वाले लोग, ठीक है ना, तू यानी निश्चय ही, शिक्षिताः अपि शिक्षित होकर के भी, ठीक है ना, पढ़े लिखे होकर के भी, अपि यानी भी, अशिक्षिता इव आचराम अनपढ़ के समान आचरण करते हैं। देखिए अनपढ़ और पढ़े लिखे में क्या अंतर होता है। जो विद्यार्थी या जो कोई व्यक्ति पढ़ा लिखा होता है, ठीक है ना, तो उसमें इतनी समझ होती है कि कौन सा कार्य करना चाहिए और कौन सा नहीं करना चाहिए, या किस स्थान पर कौन सा कार्य करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ऐसा जो विवेक है वो विद्यार्थी में आता है जो पढ़ा लिखा होता है। लेकिन जो अनपढ़ होता है उसको इतना समझ नहीं होता, ठीक है ना, वो नहीं जानता है। हाँ कुछ लोग जानते हैं लेकिन उनमें पढ़े लिखे और नहीं पढ़े लिखे में ये अंतर होता है। तो यहां पर देखिए, तो जो पढ़े लिखे लोग हैं, अगर हम इधर उधर कचरा डाल देते हैं तो हम कैसे होंगे, अनपढ़ ही कहलाएंगे ना, क्योंकि हमें, हमने अपनी समझदारी से काम लिया ही नहीं। तो यही बात यहां जोसेफ कह रहा है कि अशिक्षित इव आचराम, इव यानी के समान, ठीक है, आचराम यानी आचरण करते हैं, अशिक्षित इव आचराम पढ़े अनपढ़ के समान आचरण करते हैं। अनेन प्रकारेण इस प्रकार, इस किस प्रकार कि हम जहां चाहें वहीं कचरा को, जो कचरा होता है उसे फेंक देते हैं, डाल देते हैं, ठीक है। तो इसलिए जोसेफ ने ऐसा कहा, ठीक है। अब आगे देखिए वैभव, वैभव कहता है गृहाणि तु अस्माभिः नित्यं स्वच्छानि क्रियन्ते परं किमर्थं स्वपर्यावरणस्य स्वच्छतां प्रति ध्यानं न दीयते। अब यहां क्या कहा है वैभव ने कि गृहाणि जो घर हैं जहां हम रहते हैं वे, अस्माभि हमारे द्वारा, ठीक है ना, गृहाणि तु यानी घर जो है, निश्चय ही, तु यानी निश्चय ही, घर जो है, अस्माभि यानी हमारे द्वारा, हम सबके द्वारा, नित्यम यानी प्रतिदिन रोजाना, स्वच्छानि स्वच्छ सफाई, ठीक है ना, क्रियन्ते किए जाते हैं यानी कि स्वच्छ किए जाते हैं, यानी घरों में सफाई रोजाना होती है, ठीक है, ये सही बात है। परम लेकिन किमर्थम, लेकिन क्यों, स्वपर्यावरणस्य, अपने पर्यावरण की स्वच्छता प्रति, अपने पर्यावरण की स्वच्छता के प्रति, ठीक है, ध्यानम न दीयते, ध्यान नहीं दिया जाता। यानी कि हम अपने घरों की ओर तो ध्यान देते हैं, घरों में सफाई करते हैं, लेकिन पर्यावरण में, आसपास के वातावरण में क्यों ध्यान नहीं देते, वहां पर गंदगी क्यों फैलाते हैं, ठीक है, वहां हम ध्यान नहीं देते, ठीक है। ऐसी बात कौन कह रहा है? वैभव कह रहा है, ठीक है विद्यार्थियों, समझ में आ रहा है ना। तो यहाँ पर देखिए हमने इस छोटे से जो वार्तालाप इसमें क्या देखा कि जोसेफ कहता है कि हे मित्रों, यहाँ पर आगे आ, सामने देखिए कि प्लास्टिक के जो पैकेट है वो गिरे पड़े हैं, कचरा पड़ा है, और हम जो है पढ़े लिखे हैं, यानी हम का मतलब है कोई एक नहीं, ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो पढ़े लिखे होने के बाद भी गलत काम करते हैं, पैकेट को इधर उधर फेंक जाते हैं, गाड़ियों से चलते हुए फेंक जाते हैं, ठीक है ना। तो ऐसा गलत है, पर्यावरण को दूषित ना करें, ठीक है ना। विद्यार्थियों आपको भी ये बात ध्यान रखनी है, कभी भी हम कुछ भी खा रहे होते हैं तो प्लास्टिक के जो पैकेट होते हैं या आ, ऐसे जो कचरा वगैरह ये होता है तो उसको हम इधर उधर ना डालें, जो कचरा पात्र होता है उसी में डालें, ठीक है। तो यहाँ जोसेफ यही बात बता रहा है कि हम पढ़े लिखे होकर के भी ऐसा काम करते हैं तो हम अनपढ़ के समान काम करते हैं, ठीक है ना। और वैभव कहता है कि हम जिस प्रकार घरों की सफाई करते हैं तो उसी प्रकार हमें पर्यावरण की सफाई भी करनी चाहिए, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। आगे देखिए अगला जो है अपना ये पाठ्य वस्तु इसी से आगे है। विनयः पश्य पश्य उपरितः इदानीम अपि अवकरः मार्गे क्षिप्यते। विनय कहता है देखिए मार्ग से वो जा रहे हैं और मार्ग में जब जा रहे हैं तो एक औरत जो है वो कचरा है, ठीक है ना, डस्टबिन से यानी कि अवकर पात्र से जो है अवकर कंडोल है उससे नीचे गिरा रही है, ठीक है। तो यहां विनय कहता है पश्य पश्य, देखो देखो, पश्य पश्य देखो देखो, उपरितः यानी ऊपर से, छत से, ठीक है ना, इदानीम अपि अभी भी यानी अपने सामने हम देख रहे हैं कचरा पहले से पड़ा है तो ऊपर से अभी अभी, ठीक है ना, इदानीम अपि अभी भी अवकरः कचरा जो है मार्गे क्षिप्यते, मार्ग में फेंका जा रहा है, यानी कि ये जो औरत जो है वो फेंक रही है कचरा, तो इसको निर्देशित करके इंगित करके कौन कह रहा है, विनय कह रहा है कि देखो अभी भी कचरा फेंका जा रहा है। आहूय बुलाकर, आहूय का मतलब बुलाकर, इसका अर्थ क्या होता है, बुलाकर। किसे बुलाकर, विनय ने जो महोदया थी यानी कि ये है जो कचरा डाल रही है उनको बुलाकर।
महोदय, हे महोदया, हे महोदया, हे श्रीमती, कृपाम कुरु, कृपा करो, कृपाम कृपा को कुरु यानी करो, कृपा करो, तुम कृपा करो। मार्गे क्या करो कि मार्गे मार्ग में एतत् यानी यह, मार्ग में यह सर्वथा हर प्रकार से अशोभनम कृत्यम, मार्ग में यह हर प्रकार से अशोभन कृत्य है, ठीक है ना। ये कृपा करो कि जो तुम ये मार्ग में कचरा फेंक रही हो वो अशोभनीय कार्य है, ठीक है, तो इसको मत फेंको। अस्मत् सदृशेभ्य, अस्मत् सदृशेभ्य हम जैसों के लिए, ठीक है ना, बालेभ्य हम जैसे बालकों के लिए, भवती सदृशई एवं संस्कारादेया, आप जैसे के द्वारा इस प्रकार के संस्कार दिए जाएंगे क्या? यानी हम छोटे बच्चे हैं, हम घूम रहे हैं, तो हम जैसे बच्चे देखेंगे आपको जैसे ऊपर से कचरा डाल रहे हैं, तो आप इस प्रकार के संस्कार क्या हमें देंगे? यानी कि ऐसे संस्कार देंगे कि रास्ते में कचरा डालो, ठीक है। ऐसा कौन कह रहा है? विनय कह रहा है। किसको? उस औरत को बुला करके कह रहा है, आहू ये यानी बुलाकर, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। अब आगे देखिए, रोजलिन जो औरत थी, ठीक है ना, वो रोजलिन थी, ठीक है ना, जो कचरा डाल रही थी इसका नाम रोजलिन था। तो यहां पर देखिए, आम पुत्र, हाँ पुत्र, सर्वथा सत्यम वदसि क्षम्यन्ताम इदानीम एवावगच्छामि, ठीक है। यहां पर देखिए, आम हाँ पुत्र, हे पुत्र हाँ, ठीक है ना, इसने जो समझाया उसको समझ में आया रोजलिन को, और वो उसकी बात को मतलब उसको उत्तर दे रही है, उसको समझा रही है। सर्वथा हर प्रकार से सत्यम सत्य वदसी बोलते हो, तुम हर प्रकार से सत्य बोलते हो। विनय को कहती है रोजलिन कि हे आ, पुत्र, तुम हर प्रकार से सत्य बोलते हो। क्षम्यंताम माफ करो, ठीक है ना। इदानीम अभी, एव ही अवगच्छामि अभी ही समझ गई, मैं अब समझ गई हूं, ठीक है ना, अब जान गई हूं, ठीक है। तो आगे देखिए, रोजलिन आगत्य बालई साकम स्वशिक्ष स्वक्षिप्तम अवकरम मार्गे विकीर्णम अन्यद अवकरम चापि संगृह्य अवकर कंडोले पातयति। यहां पर देखिए क्या लिखा है कि रोजलिन आगत्य, रोजलिन आकर के, ठीक है, जो छत पे थी वो नीचे आकर के विनय के पास में, ठीक है ना, बालई साकम बच्चों के साथ, ठीक है ना, बच्चों के साथ, आगत यानी आकर, बालई साकम यानी बच्चों के साथ। यहां पर देखिए विद्यार्थियों, आपको ध्यान हो तो सह साकम सार्धम समम, ठीक है, ये कुछ अव्यय थे, ठीक है ना, यहां पर, और इनके साथ में तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो बालई साकम बाल, बच्चों के साथ, कौन? रोजलिन, ठीक है।
स्व क्षिप्तम अवकरम, खुद के द्वारा फेंका गया जो कचरा था उसको मार्गे और मार्ग में विकीर्णम अन्यत अवकरम, और रास्ते में बिखेरे बिखरे हुए अन्य कचरे को, कूड़े को चापी और भी संग्रहीय इकट्ठा करके, संग्रहीय का मतलब है इकट्ठा करके या एकत्रित करके अवकर कंडोले कचरे पात्र में, कचरा का जो पात्र था उसमें, ठीक है ना, पातयति गिराती है, ठीक है। तो समझ में आ गया यहाँ पर कि क्या बताया है कि विनय जो है रोजलिन को देख करके कहता है देखो देखो अभी भी कचरा डाला जा रहा है, और रोजलिन को बुला करके कहता है कि कृपा करो मार्ग में इस प्रकार कचरा ना फैलाओ, ठीक है ना, क्या हम जैसे बच्चों को आप यही शिक्षा देंगी, यही संस्कार देंगी? तो रोजलिन कहती है नहीं, मुझसे गलती हो गई, अब ऐसा नहीं होगा। और अंत में वो बच्चों के साथ मिलकर के खुद का फेंका हुआ कचरा और रास्ते में गिरा हुआ कचरा उठा करके कहाँ डालती है, डस्टबिन यानी कि अवकर कंडोल, ठीक है, उसमें डालती है। ठीक है विद्यार्थियों, आइए आगे चलते हैं। बालाः, सभी बच्चे जो हैं वो एवमेव जागरूकतायाः एव प्रधानमंत्री महोदयानां स्वच्छता अभियानम अपि गतिं प्राप्स्यति प्राप्स्यति। यहां पर देखिए यह है प्राप्स्यति। अब यहां पर एक चीज, यहां पर देखिए सभी बच्चे एक साथ जा वहां से निकलते हैं, जब कचरा साफ हो जाता है, रोजलिन कर देती है मिलकर के, तो वहां से सब आगे निकलते हैं, नदी की ओर जा ही रहे थे, तो कहते हैं एवमेव इस प्रकार जागरूकतया, इस प्रकार जागरूकता से, एव यानी ही, प्रधानमंत्री महोदयानाम, प्रधानमंत्री महोदय, ठीक है, आ, का जो स्वच्छता अभियानम अपि, प्रधानमंत्री महोदय का जो स्वच्छता अभियान है वह भी गतिम प्राप्स्यति, गति को प्राप्त करेगा, यानी कि वह भी सही तरीके से आगे बढ़ेगा, यानी कि जो मुहिम या जो उद्देश्य लेकर के यह अभियान चालू किया गया था वो पूरा हो जाएगा। तो विद्यार्थियों यहां पर आया है कि स्वच्छता अभियानम, ठीक है ना, तो इसके बारे में आप नोट कर लीजिए, जैसा कि आपको पहले पता होगा कि भारत स्वच्छ भारत, ठीक है ना, स्वच्छ भारत अभियान, ठीक है, स्वच्छ भारत जो अभियान है वह कब चालू हुआ, इसका प्रारंभ कब हुआ विद्यार्थियों, तो 2 अक्टूबर 2014 को, ठीक है, 2 अक्टूबर 2014 को यह प्रारंभ हुआ। किनके द्वारा प्रारंभ किया गया? प्रधानमंत्री महोदय के द्वारा प्रारंभ किया गया। कौन थे उस समय प्रधानमंत्री हमारे, ठीक है, कौन थे?
श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी, ठीक है ना, इनके द्वारा क्या किया गया, ये प्रारंभ किया गया। ठीक है, समझ में आ गया ना। तो अगर आपसे प्रश्न पूछे कि कब प्रारंभ किया गया तो आप लिखेंगे 2 अक्टूबर 2014। और अगर पूछा जाए किनके द्वारा, ठीक है, तो श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी के द्वारा। और यदि ऐसा पूछे कि कहां से प्रारंभ किया गया है तो आप बता सकते हो राज घाट, ठीक है ना, नई दिल्ली से। ठीक है, समझ में आ गया। तो ये आपको इसके बारे में भी पता चल गया। ठीक है, आइए आगे चलते हैं। गंतु कामाः जाने की इच्छा वाले, अवकर भंडारम कूड़े के ढेर को, दृष्टवा देखकर, प्लास्टिक स्यूतानी प्लास्टिक के लिफाफे या पैकेट जो होते हैं, इवाचरामः के समान व्यवहार करते हैं। यहां पर देखिए इव धन आचरामः, ठीक है ना, इसका अर्थ क्या हुआ यहां पर, यहां यहां क्या है, दीर्घ संधि है, इव यानी के समान, आचराम यानी आचरण करते हैं, उपरितः ऊपर से। ठीक है, आइए आगे चलते हैं। आगे कठिन शब्दार्थ और भी है। अवकरः यानी कचरा या कूड़ा, क्षिप्यते फेंका जा रहा है, आहूय बुलाकर आवाज लगाकर, क्षम्यंता माफ करें, आगत्य आकर, अवकर कंडोले कचरे के पात्र में, देयाह देने योग्य, विकीर्णम बिखरा हुआ, संग्रह्य इकट्ठा करके। ठीक है, आइए आगे चलते हैं। आगे है मूल्यांकन प्रश्न, जो हमने इस छोटे से वार्तालाप में, इस छोटे से भाग में हमने जो पढ़ा है उससे संबंधित कुछ प्रश्न। पश्यन्तु मित्राणि यत्र तत्र प्लास्टिक स्यूतानि अन्यत् चावकरं प्रक्षिप्तम् अस्ति इति वाक्यं केन कथितम्। यह वाक्य किसके द्वारा कहा गया, ठीक है ना, तो इसका उत्तर आप दीजिए, एक पद में दीजिए उत्तर। ठीक है, दूसरा प्रश्न है स्वच्छ भारत अभियानम कदा आरभत, पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है। ठीक है, ये दो प्रश्न है विद्यार्थियों। तो यहां से हमने क्या सीखा विद्यार्थियों, यहां से सीखा कि हमें जिस प्रकार हम खुद के घरों को स्वच्छ बनाकर रखते हैं उसी प्रकार हमें पर्यावरण को, वातावरण को, आसपास के माहौल को क्या करना चाहिए, स्वच्छ बना करके रखना चाहिए। क्योंकि अगर स्वच्छ बनाकर रखेंगे तो बीमारियां नहीं होंगी, बीमारियां नहीं होंगी तो हम स्वस्थ रहेंगे। ठीक है ना, तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी और आपने प्रश्न लिख लिए होंगे। आप उत्तर दीजिए अपनी उत्तर पुस्तिका में। मैं लेता हूं विदा, आगे अगले भाग के साथ फिर मिलूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद।